आपका सहयोग और आपका
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
बारामूला में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि अब टूरिस्ट हॉटस्पॉट बन गया है जम्मू कश्मीर। राष्ट्रपति मुर्मू और पीएम मोदी ने उत्तराखंड बस दुर्घटना में हुई मौतों का जायजा जताया शोक। सीएम योगी का गोरखपुर दौरा, चिड़ियाघर का करेंगे भ्रमण। हरदोई में खाद्य सुरक्षा विभाग की खुली पोल, समाजसेवी वरिष्ठ अधिवक्ता ने लगाया भ्रष्टाचार का आरोप। संभल के बुकनाला सदात में निकाला गया अमीर अमीरी का जुलूस, हजारों आजदाता रहे मौजूद। नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, मैं हूं मनीष भदौरिया। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों से। खबर गोरखपुर से, जहां विविध कार्यक्रमों के बीच मनाए जा रहे वन जीव सप्ताह के तहत आज का दिन गोरखपुर चिड़ियाघर के लिए बेहद खास। बता दें कि सीएम योगी इस चिड़ियाघर में ढाई माह पूर्व लाई गई सफेद बाघिन व्हाइट टाइगर गीता को क्राल से मुख्य बाड़े में प्रवेश कराने के साथ तेंदुए के दो बच्चों का नामकरण भी करेंगे। इसके साथ ही चिड़ियाघर प्रशासन की तैयारियां कानपुर चिड़ियाघर से लाए जा रहे हिमालयन ब्लैक बियर भालू को और भी मुख्यमंत्री के हाथों बाड़े में रिलीज कराने की भी है। हरदोई में योगी सरकार की आंखों के आंखों में खुले काम धूल झोंक रहा है खाद्य सुरक्षा विभाग, जिस पर आए दिन भ्रष्टाचार के आरोप लगते ही रहते हैं। लेकिन इस बार खुद शिकायतकर्ता ने विभाग में फैले भ्रष्टाचार की पूरी पोल खोल दी है, जिस पर समाजसेवी के साथ ही अधिवक्ता ने आरोप लगाते हुए बताया कि उन्हें कई बार कई वरिष्ठों ने प्रतिष्ठानों में मिलावटी खोरी की शिकायत की थी, लेकिन आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। भंवरपाल के आरोपी अधिकारियों की जांच और उनकी संपत्ति की जांच की मांग उठाई है।
खोया, पनीर सभी में मिलावट हो रही है। मैंने तो फूड इंस्पेक्टर और फूड प्रभारी को जो है अब कई बार एप्लीकेशन दिए हैं, लेकिन जब भी एप्लीकेशन दी जाती है उसमें वो दस बीस पचास हज़ार ले आते हैं, बात ख़त्म कर देते हैं, कोई सुनने वाला नहीं है। हर जगह भ्रष्टाचार दीमक की तरह चाट रहा है इस देश को और लोगों की किडनी खराब हो रही है, लोगों की आंतें खराब हो रही हैं। इससे फूड जिम्मेदार लोगों को कोई मतलब नहीं है। सारे अधिकारी कान में तेल डाल के बैठे हुए हैं, ना इनको परवाह है ना पड़ेगी। आम आदमी मरेगा, अधिकारियों के लिए शुद्ध चीज़ मिल जाती है, बात खत्म। आम जनता मर जाए उनको कोई लेना देना।
संभल में असमोली ग्राम पंचायत बुकनाला सदात में अमारी का जुलूस निकाला गया। ये जुलूस इमाम बारगाह साबे बुजामान से निकालकर सभी आम राष्ट्रों से होता हुआ इमाम बारगाह बनी हाशिम पर समाप्त हुआ। इस जुलूस के हजारों अजादार मौजूद रहे। बुलंदशहर में पराली और कचरा जलाने वाले किसानों पर प्रशासन ने कार्रवाई की है। दर्जन भर अधिक किसानों पर पच्चीस पच्चीस सौ रुपए का जुर्माना लगाया है, जिसकी सैटेलाइट द्वारा फोटो ली गई थी, जिसके आधार पर जिला प्रशासन ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई की। साथ ही बिना मानकों के संचालित दो कबाइन हार्वेस्टर को भी सीज कर दिया और थाने ले गए। मामले में लेखपाल की लापरवाही पाए जाने पर जिला अधिकारी सीपी ने विभागीय कार्रवाई के आदेश दिए हैं। खबर Amethi से, जहां तेज रफ्तार अनियंत्रित ट्रक सड़क के किनारे बने श्री अम्बे माता पूजा समिति के पंडाल में घुस गया, जहां पर मौजूद पंडित जी मामूली रूप से चोटिल हुए और पंडाल भी टूट गया। वहां पर रखी मां दुर्गा की मूर्ति भी टूट गई। आसपास के लोग तत्काल दौड़े और ड्राइवर को पकड़ लिया। समिति के सदस्यों ने तुरंत इसकी सूचना Amethi कोतवाली को दी, जहां से आनन फानन में कोतवाली Amethi अरुण कुमार द्विवेदी फोर्स के साथ पहुंच गए और ट्रक तथा उसके क्लीनर को चालक को कब्जे में ले गए। विविध कार्रवाई में जुट गए हैं। तो वहीं इसे लेकर समिति के सदस्यों और भक्तों में काफी आक्रोश देखने को मिल रहा है। खबर लखीमपुर खीरी से, जहां शौच के लिए गए युवक को टाइगर ने अपना निवाला बना लिया, जिसका खेत में छत विक्षत शव मिला है, जिसको लेकर आक्रोशित ग्रामीणों ने हाईवे जाम किया और उच्च अधिकारियों के आने की मांग की। तो वहीं रोड जाम की सूचना पर सीओ गोला पहुंचे मौके पर और मृतक परिजनों को उचित मुआवजे की मांग की गई और साथ ही आबादी के पास पहुंचे टाइगर को रेस्क्यू कर पकड़े जाने की मांग भी की गई। रायबरेली में चोरों ने चोरी की घटना को अंजाम देकर पच्चीस हजार नकदी सहित सोने चांदी के जेवरात पार कर दिया। सूचना पर पहुंची डायल 112 की घटनास्थल के जांच की। चोरी की घटना को लेकर पीड़ित ने थाने में तहरीर दी है। पीड़ित की सूचना पर डायल 112 ने घटनास्थल पहुंचकर जांच पड़ताल की। इस मामले में थाना अध्यक्ष राकेश चंद्र आनंद ने बताया कि तहरीर प्राप्त नहीं हुई है, तहरीर प्राप्त होने पर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
वापस आए जब सर तो मैं अपना ताला जब नीचे से खोले, ऊपर आने की कोशिश किया, जैसे देखा हमारे घर में सारा सामान बाहर निकला पड़ा था। उसके बाद मैं जब निकल आए तो मैं एक बंदा जो है उसमें कूद के टीन के नीचे भागा। उसके हमने ईंट मारा मगर पड़ा नहीं सर, वो इतनी तेज़ भगा। फिर तीन गाड़ी दो गाड़ी निकल के उधर आगे भागी, उसी लाइट बंद करके वो इधर भागे। उसके बाद हमने शोर मचाने लगे, खूब तेज़ आवाज़ देने लगे, काफ़ी लोग इकट्ठा हुए, पूरे चालीस पचास आदमी इकट्ठा भी हुए रात में। फिर सौ नंबर भी आई थी।
संभल के संभल के मोहल्ला ठेर के मदरसा में जुलूस व मोहम्मदी के संबंध में एक मीटिंग का आयोजन किया गया, जिसमें उलेमाओं ने डीजे पर प्रतिबंध लगाया, साथ ही ही जुलूस ए मोहम्मदी में शामिल होने की अपील की। लोगों से सर पर टोपी लगाकर आने और जुलूस के द्वारा बीड़ी, सिगरेट, गुटखा न खाने की अपील की गई। इसी दौरान बैठक में उलमाओं ने विचार रखते हुए कहा कि आका के आमद के दिन धूमधाम से मनाएं और घर पर इस्लामिक झंडे लगाने का आह्वान किया।
मरकज़ी मदरसा अहले सुन्नत अजमल उलूम में जश्न ईद मिलादुन्नबी के जुलूस को लेकर एक बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें शहर मुफ्ती कारी अलाउद्दीन साहब क़िबला की सदारत, क़ायद जुलूस कारी तंजीम अशरफ साहब की क़यादत में इस बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें उलमा और शहर के दानिश्वरान हज़रत ने शिरकत की, अपनी अपनी राय रखी। मुश्तरका तौर पर यह फैसला किया गया है जश्न ईद मिलादुन्नबी के जुलूस में इस बार डीजे का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा और धीमी आवाज़ रखी जाएगी। और तमाम मुसलमान भाइयों से मुअद्दबाना गुजारिश की जाती है कि अपने मकानों पर झंडे लगाएं और सजावटें करें, नज़र व नियाज़ का एहतमाम करें, गरीबों की मदद करें।
खबर संभल से, जहां एक खजूर व्यापारी अपने साथी की बाइक से रात में किसी काम से निकले थे। इसी बीच पुल के करीब ट्रैली और ट्रैक्टर की चपेट में आ गए। ट्रैक्टर की इसकी टक्कर से बाइक सवार युवक का साथी सड़क से दूर जा गिरा, जिसमें एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं उसका साथी गंभीर रूप से घायल हो गया है। घायल युवक को अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। गाजियाबाद के लोनी में अमन गार्डन कॉलोनी के एक मकान में गैस सिलेंडर फट गया है, जिसके बाद दो मंजिला मकान भरभरा कर नीचे गिर गया। मकान में मौजूद महिलाएं व बच्चे मलबे में दबकर दब गए, जिसकी सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस। थाना लोनी पुलिस दमकल विभाग की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद मकान से घायल अवस्था में पांच लोगों को निकाला, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां इलाज के दौरान तीनों की मौत हो गई। मौके पर क्षेत्राधिकारी लोनी एसडीएम फायर अधिकारी सुनील कुमार सिंह भारी पुलिस बल के साथ मौजूद रहे और बचाव कार्य पुलिस प्रशासन द्वारा कराया जा रहा है। आपको बता दें कि गाजियाबाद के लोनी में अमन गार्डन कॉलोनी के एक मकान में गैस सिलेंडर फट गया था, जिसके बाद दो मंजिला मकान भरभरा के नीचे गिर गया। मकान में मौजूद महिलाएं व बच्चे मलबे में दब गए। सूचना पर मौके पहुंची पुलिस ने थाना लोनी की पुलिस दमकल विभाग ने कड़ी मशक्कत के बाद पाँच लोगों को निकाला। परवीन, इस खबर पर हमारे साथ परवीन जुड़े हैं गाजियाबाद से। सिलेंडर फटने से दो मंजिला मकान भरभरा के नीचे गिर गया, जिसमें पाँच लोग निकाले गए, उनकी दर्दनाक मौत भी हो गई है। इसको लेकर क्या जानकारी है आपके पास?
देखिए मनीष, आपको बता दूँ, लगभग ये सुबह का मामला है जहाँ पर लोनी क्षेत्र जो गाजियाबाद का है वहाँ पर तीन मंजिला जो इमारत है वहाँ पर सिलेंडर फटने को लेकर घटना सामने आई है, जिसमें बहुत ही दर्दनाक घटना है। आ, मौके पर ही तीन लोगों की मृत्यु हो गई थी, बाकी अन्य को अस्पताल के लिए उपचार के लिए तुरंत रेफर कर दिया गया था। मौके पर आला अधिकारी पहुंचे हैं, वहां पर आईजी रेंज मेरठ भी पहुंचे हैं, साथ ही साथ वहां के जो लोकल जितने भी जनप्रतिनिधि हैं वो भी उनका पहुंचने का दौर जारी है लगातार, क्योंकि हादसा काफी बड़ा है लोनी का, गाजियाबाद का, क्योंकि लगातार जिस तरह से, हालांकि एक बात और सामने निकल कर आ रही है अभी कि जिस मकान में ये ब्लास्ट हुआ है वहां पर पटाखे भी बनाए जा रहे थे, इस, इसको लेकर भी काफी चर्चा है, लेकिन आधिकारिक रूप से अभी पुष्टि नहीं हुई है। इसमें जांच होगी, जांच के बाद ये सब चीजें निकल कर आएंगी सामने। लेकिन जिस तरह से ये हादसा हुआ है उसमें तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई थी। वहां के जो क्षेत्र के निवासी हैं उनका कहना है कि जब हम लोग उनको निकाल रहे थे मलबे से तो कहीं ना कहीं जो दर्दनाक हादसा हुआ है उसमें हम एक बच्ची थी जिसका जैसे ही उसको निकाला गया तो उसको एम्बुलेंस से ले जाने से पहले पहले उसकी मौत हो गई। कहीं ना कहीं इसमें योगी आदित्यनाथ ने भी पूरे मामले को संज्ञान लिया है और आला अधिकारियों को पूरी जांच जांच करने के लिए बातचीत भी की है। जी मनीष।
जी प्रवीण, इस खबर पर जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद। कानपुर देहात में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है, जहां तेज रफ्तार कार डिवाइडर से टकराने पर कार सवार दो सगे भाइयों और पुत्र की घटनास्थल पर ही दर्दनाक मौत हो गई है। बता दें कि कार सवार योगेंद्र कानपुर के किसी निजी अस्पताल से बीमारी का इलाज कराकर वापस आ रहा था और यह अपने घर लौट रहे थे। कार जैसे ही थाना सिकंदरा के बिरहा चौराहे के पास पहुंची, कार डिवाइडर से टकरा गई और पलट गई, जिसमें कार सवार तीनों की घटना स्थल पर ही दर्दनाक मौत हो गई। खबर चंदौली से, जहां अज्ञात वाहन की चपेट में आने से स्कूटी सवार होमगार्ड की मौत हो गई, जो कलेक्ट्रेट चंदौली में कार्यरत थे। तो उधर मौत की सूचना मिलते ही परिजनों में कोहराम मच गया। तो वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को ले कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। फिलहाल उत्तर प्रदेश की खबरों बस इतना ही। देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।